हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस, वीडियो में हम एल्डिहाइड एंड Ketones चैप्टर के क्वेश्चंस कर रहे हैं जो कि JEE Main January 2024 में आए थे और ये पार्ट टू है और दो पार्ट में कंप्लीट हो चुका है। ओके, सो सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Playlist सेक्शन जरूर चेक चेक करें इस चैनल पे। ईयर वाइज और Chapterwise काफी कुछ मटेरियल अपलोड किया हुआ है। सो इसमें फिलहाल हम स्टार्ट करते हैं। The compound formed by the reaction of ethanal with semi carbazide contains number of, कितने नंबर ऑफ नाइट्रोजन एटम। देखिए, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि कार्बाजाइड और सेमी कार्बाजाइड दिखते कैसे हैं। सो अगर आप इन दो स्ट्रक्चर्स को देखेंगे, देखिए पहला है कार्बाजाइड और यह है सेमी कार्बाजाइड। कार्बाजाइड में अगर आप गौर से देखेंगे तो ये जो पार्ट है बेसिकली, ओके, और ये वाला, ये पार्ट डिसाइड करता है कार्बाजाइड का। अगर ये जो ग्रुप्स हैं ये प्रेजेंट है दोनों साइड तो कार्बाजाइड, अगर ये एक तरफ प्रेजेंट है ओके तो सेमी कार्बाजाइड। अब ये कुछ भी हो सकता है। अगर इस चीज में, इसमें आप देखोगे जैसे C double O N H N H two, R को इसमें एच मान लिया एक तरह से, और इधर देखेंगे एन एच है और ये पूरा का पूरा क्या है, नहीं है, इसमें सिर्फ आर है यानी एच, समझ रहे हैं आप कुल मिला के। तो ये सेमी कार्बाजाइड है। अब इस कंपाउंड की रिएक्शंस कह रहे हैं कि इथेनॉल के साथ हुई, यानी इसकी रिएक्शंस मैं कर रहा हूं C H three C H O के साथ। ओके, ये हो गया इथेनॉल। अब देखिए, वैसे तो इसमें एक डायरेक्ट, अ, मैं ट्रिक अपलोड कर चुका हूं इसकी, Avesh Chemistry चैनल पर अगर आप देखेंगे ट्रिक्स Playlist में, तो इसमें आपको डायरेक्ट ट्रिक आप पता लग जाएगी कि जिस कंपाउंड में एन एच टू अवेलेबल होता है उसको आप डायरेक्ट कैसे प्रोडक्ट बना सकते हैं। और दूसरी तरफ अगर ये डबल बॉन्ड ओ हो, पहले मैं आपको ट्रिक के थ्रू बता दूं, फिर उसका एक्चुअल में रिएक्शन क्या हो ये वो बता देता हूँ। देखिए, इन केसेस में जब भी आपको ये एन एच टू पूरा दिखे और ये डबल बॉन्ड ओ, तो ये एच टू ओ इस तरह से निकाल दो आप। Okay, so minus H two O जब निकाल दोगे तो क्या हो जाएगा, C H two C double O N H. अभी देखिए, ये जो एन है इसके बीच में डबल बॉन्ड था, इसके साथ बॉन्ड बनना है सी एच के साथ, तो यानी सी एच, ओके, और फिर ये सी एच थ्री। तो अगर आप देखेंगे तो ये आपका प्रोडक्ट था और इसमें कितना पूछा है, नंबर ऑफ नाइट्रोजन एटम्स, यानी वन टू थ्री, तो थ्री आपके नाइट्रोजन एटम्स है। बात है आपकी, अ, इसकी मैकेनिज्म की। देखिए, मैकेनिज्म में कुछ इस तरह से होता है कि जैसे ये लोन पेयर है, ये अटैक करता है। क्योंकि देखिए पूछेंगे ये लोन पेयर या इसने क्यों नहीं किया, because this is, these are in conjugation, ये ज़्यादा बेसिक साइट है। ओके, तो ये इस पर अटैक करते ही बॉन्ड खुल जाएगा। ज़्यादातर ये वाली रिएक्शंस एसिडिक मीडियम में हो ही जाती है। ओके, ये ध्यान रखना। अब जब ये बॉन्ड खुल जाता है तो N H two C double bond O N H, और जब ये एन एच टू था पॉजिटिव, सी एच ओ नेगेटिव और सी एच थ्री। अब ये पॉजिटिव चार्ज क्या होगा, ये यहाँ पे निकल जाएगा, ठीक है। और मैं कह सकता हूँ कि चलो ठीक है, ओ एच यहाँ पे जुड़ गया। अब क्योंकि ये रिएक्शंस जनरली एसिडिक मीडियम में पॉसिबल होती है, तो एच पॉजिटिव क्या करता है, अटैक करके ओ एच टू पॉजिटिव निकाल लेगा, ये बॉन्ड निकल जाएगा, लिविंग बिहाइंड आपका पॉजिटिव चार्ज। ओके, अब ये लोन पेयर फिर से रीअरेंज होता है और इधर इस बार आपको N H two C double O N H N H double bond C H C H three positive, अब ये एच बॉन्ड फिर से निकल जाता है, तो यही वाला जो आपका प्रोडक्ट है N H C H C H three वाला, ये बन गया। समझ में आया गाइज आपको कि मैं किस तरह से आपको बता रहा हूँ। ओके, तो ये आपकी मैकेनिज्म है, शॉर्टकट के थ्रू करेंगे तो ज्यादा फायदा रहेगा। सो, जो आपका करेक्ट ऑप्शन है इज ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, metachlorobenzaldehyde on treatment with 50% KOH solution yields. देखिए मेटाक्लोरोबेंजल्डिहाइड का स्ट्रक्चर क्या है, सबसे पहले तो ये हो गया आपका सी एच ओ और ऑर्थो मेटा पे पोजीशन का क्लोरो है। अब इसकी रिएक्शन हो रही है 50% KOH solution से। अब एक बात बताओ आप, वैसे भी जब भी आप KOH या NaOH एल्कली की रिएक्शंस देखते हो aldehydes की, तो आपको दो ही रिएक्शन आनी चाहिए, या तो एल्डोल वाली कंडेंसेशन और ये आपको कैनिज़ारो वाली। एल्डोल में alpha H should be there और इसमें नो अल्फा एच अगर प्रेजेंट है तो ये वाली होती है रिएक्शन। बट इसमें क्या होता है कि जनरली अल्कोहलिक KOH या डाइल्यूट KOH यूज किया जाता है, इसमें एक्वस KOH या फिर कंसंट्रेटेड KOH यूज किया जाता है। देखिए इसमें कंसंट्रेटेड KOH है या NaOH है एल्कली बेसिकली, लेकिन इसमें ये भी कह देते हैं कि 50% एटलीस्ट 50% कंसंट्रेटेड अगर NaOH या KOH वगैरह लिया हुआ है वो मिनिमम रिक्वायरमेंट है जो कि इसमें दी हुई भी है। ओके, तो ठीक है, एक तो ये बात हो गई कि मुझे पता है कि अगर इसमें अल्फा एच तो प्रेजेंट नहीं है कोई भी, है ना भैया, बराबर वाले कार्बन पे कोई एच नहीं है, ठीक है, मुझे पता है सी एच ओ डिस्प्रोपोर्शनेट हो जाएगा। अगर मैं सिर्फ क्लोरो को हटा दूं अभी, अगर ये वाली रिएक्शन है तो इसका एक तो ऑक्सीडेशन और एक रिडक्शन का प्रोडक्शन होगा। अल्कोहल से ऑक्सीडाइज होकर एल्डिहाइड होता है तो रिड्यूस होके यहाँ पे सी एच टू ओ एच हो जाएगा। अब एक इसका ये तो हो गया रिडक्शन, ऑक्सीडेशन का प्रोडक्ट क्या बनेगा, ये वाला सी डबल ओ एच बन जाता है। लेकिन बिकॉज जो रिएक्शन है स्ट्रॉन्ग कंसंट्रेटेड या NaOH सॉल्यूशन में हो रही है तो जनरली क्या होता है, ये जो एसिडिक एच है ये रिमूव हो जाता है। ओके, एल्कली खींच लेती है तो ये प्रोडक्ट दिखाते हैं। ओके, ये तो हो गया। नाउ इसके अलावा आपको एक चीज और पता होना चाहिए, जब भी आप स्ट्रॉन्ग एल्कली को यूज करते हो, जैसे ये क्लोरोबेंजीन है Cl के लिए, ठीक है, स्ट्रॉन्ग या कंसंट्रेटेड KOH और हीट वगैरह देते हैं जब हम, ठीक है, तो इस केस में आपका जो Cl है वो कन्वर्ट हो जाता है आपका OH में, तो KOH है OH में जल जाएगा, समझ में आया? तो अब क्या होगा, क्योंकि ये Cl था तो इस केस में अगर मैं ये Cl जोड़ दूं, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा OH, इधर भी OH, Cl OH से रिप्लेस हो जाएगा, ठीक है। सो इस केस में आपका जो ऑप्शन नंबर फोर है यानी OH C H two O H O H C W negative, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number four. Next question देखते हैं, the product of the following reaction is. देखिए पी बोला है, इसका प्रोडक्ट है और number of hydroxyl group present in the product P is. अच्छा अब एक बात देखो, इसमें अगर मैं इसको गौर से देखूं, एक तो ये वाला हो गया सी एच ओ यानी ये डबल बॉन्ड ओवर एच, और इधर हो गया ओ एच। अब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिएक्शन हो रही है, यानी P H M G B R क्या है, इज नथिंग बट ये negative M G B R Grignard reagent है। अब ये एक न्यूक्लियोफाइल है, देखिए न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे न्यूक्लियोफिलिक अटैक भी कर सकता है और इधर एसिड बेस रिएक्शन भी कर सकता है। हमेशा याद रखें जब भी कोई न्यूक्लियोफाइल प्रेजेंट है, अगर वो एसिड बेस रिएक्शंस भी दे सकता है और न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन भी दे सकता है, तो हमेशा acid base reactions are preferred, उसके बाद न्यूक्लियोफिलिक होती है। तो हमेशा ये क्योंकि प्रीफर कर रहे हैं एसिड बेस, तो उस केस में क्या होगा, नेगेटिव ये पॉजिटिव, ये जो एच पॉजिटिव है खींच लेगा, तो ये क्या बन जाएगा, बेंजीन। ओके, ये खींच के प्लस जो ये वाला प्रोडक्ट क्या बच गया, ये वाला simple C H O and O negative. अब नेक्स्ट स्टेप में एक्वस N H four C L लिया हुआ है, एन एच फोर सी एल क्या होता है, N H three plus H C L, basically H positive है इसमें, है ना, तो एच पॉजिटिव अगेन इसको बैक जो आपका जहां से रिएक्शन स्टार्ट हुई थी वहीं पे ले जाएगा। तो अगर आप देखोगे जब रिएक्शन फाइनल होगी तो ये रिएक्टेंट था स्टार्ट हुआ था, फाइनल में अगर आप देखोगे ये और ये दो प्रोडक्ट, तो इसको क्या कहोगे, तो रिएक्टेंट पे ही आ गया वापस, ये प्रोडक्ट बन गया बेसिकली, है ना। तो अगर आपसे पूछे नंबर ऑफ हाइड्रोक्सिल ग्रुप्स, तो इसमें कितने होंगे, जीरो, इसमें तो एल्डिहाइड भी नहीं है, तो zero is your final answer. Okay, next question देखते हैं, आइडेंटिफाई द नेम रिएक्शन। ये रिएक्शन दी है, बेंजीन की रिएक्शन हो रही है इन साथ के साथ और बेंजल्डिहाइड बन रहा है। आपको देखते ही समझ में आ जाना चाहिए कि गटरमोन कोश रिएक्शन है। बाकी की रिएक्शन भी अभी मैं बताता हूँ। देखिए गटरमन कोश रिएक्शन है ये, जिसमें आपको रिएक्शन करते हैं, समझ अब बाकी की रिएक्शन क्या है, स्टीफन रिएक्शन की अगर आप बात करते हो तो R C N basically S N C L two और एच सी एल वगैरह के साथ जब एच टू ओ भी प्रेजेंट होगा, इनके जब करते हो तो तब बेंजल्डिहाइड बनता है, यानी बेंजीन से नहीं बना, आपको बना है ये इससे। यानी अगर सपोज ये वाला ग्रुप प्रेजेंट है तब ये बेंजल्डिहाइड बनाता, ओके, लेकिन बेंजीन से नहीं बनाता, इसलिए ये गलत हो गया। इटार्ड रिएक्शन की बात अगर देखोगे तो इटार्ड रिएक्शन क्या होता है, बेसिकली इटार्ड ऑक्सीडेशन है। ये भी एल्डिहाइड तो बनाता है, लेकिन इटार्ड रिएक्शन में आप कन्वर्ट करते हो टोलुइन को, टोलुइन से बेंजल्डिहाइड बनता है। देखिए बेंजल्डिहाइड तो अभी तक सब में बना है, लेकिन इसमें टोलुइन से बनता है, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाता है, C R O two C L two, ये इटार्ड रिएक्शन है, ऑक्सीडेशन है बेसिकली, ओके, इस वजह से ये भी गलत। ये तो हो ही गया। रोजनमंड रिडक्शन क्या है, रोजनमंड तो आपको पता ही होगा, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप R C double O C L लेते हो, ओके, इसमें एच टू पी डी के साथ बी एस ओ फोर ले लेते हो, तब ये आपका कन्वर्ट हो जाता है R C double O H aldehyde में। यानी अगर मैं सपोज ये वाला कंपाउंड भी ले लेता और ये सेम रिएक्शन यूज कर लेता, तब इस केस में ये सी एल है, तो ये basically C double O H aldehyde, इसमें भी बेंजल्डिहाइड इसमें भी बन जाता, लेकिन इससे बन रहा है, एंड दिस इज इनकरेक्ट। ध्यान रखना गाइज एक बात, अगर इस केस में बी एस ओ फोर ना लेता मैं तो सिर्फ आर सी एच ओ के बजाय R C H two O H बन जाता एल्कोहल। एल्डिहाइड इसलिए बना क्योंकि मैं बी एस ओ फोर यूज कर रहा हूँ। B S O four is acting as a in this reaction as a poison. Poison क्या करता है, जो कैटलिस्ट है ना पैलेडियम की, उसको करप्ट कर देता है और बहुत सारी साइट में क्या होता है, रिडक्शन नहीं हो पाता है, करप्ट होगी, मतलब यहाँ पे नहीं चिपक सकता कोई भी एच टू, इस वजह से एल्डिहाइड पे ही रिएक्शन रुक जाती है, ये समझ लेना आप। तो, तो फिलहाल जो आपको करेक्ट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है। So thank you for watching guys. आपका एल्डिहाइड कीटोन इसमें 2024 वाले जो चैप्टर है जनवरी के वो खत्म हो गए। So thank you, bye.